अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। सो रमज़ान करीब आ रहा है तो आपके साथ आज बहुत ही मज़ेदार रेसिपी शेयर करने लगी हूँ, वो है grill chicken बनाना आज हम सीखेंगे। सो सबसे पहले हमने बाउल ले लिया और अब इसमें मैं सबसे पहले ऐड करूँगी फोर टेबल स्पून योगर्ट। जी तो अब इसमें वाइट पेपर जो है वो पाउडर हाफ़ टी स्पून ऐड कर देना है, या आप हस्ब ज़ायका ऐड कर सकते हैं। ये ब्लैक पेपर ये भी हाफ़ टी स्पून ही ऐड करना है। और अभी मैं डालने लगी हूँ इसमें पेपरिका पाउडर, ये भी हाफ़ टी स्पून ही ऐड किया है, थोड़ा सा टेस्ट जो है वो अच्छा टेस्ट लाने के लिए। अब जी इसमें मैंने डाल दिया गार्लिक पाउडर, ये भी एक टीस्पून आप ऐड कर सकते हैं। और इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी जिंजर पाउडर, और जिंजर पाउडर जो है वो भी हाफ़ टी स्पून ऐड करना है। टू टीस्पून इसमें जाएंगे chilli flakes and one pack इसमें ये जी शान मसाला वो डाल दिया है, वन पैक आपने पूरा ही इसमें ऐड कर देना है। ये एक लेमन डालना है इसमें और थोड़ी सी उसको तुर्श करने के लिए, खटास लाने के लिए एक लेमन जो है वो इसमें आपने निचोड़ देना है। जी तो जितने भी इंग्रेडिएंट्स और spices हमें रिक्वायर्ड थे वो हमने ऐड कर लिए हैं। बस अब इसको मिक्स करना है और हमने चिकन को क्या करना है जी, मैरिनेट कर लेना है। ये सारे मसाला जो जो मैंने ऐड किए हैं, ये जो मिक्सचर बनाया है, एक्चुअली हमने चिकन को ही मैरिनेट करना है। थाई पीसेस चिकन के लिए हमने, और इसको जो है वो डीप कट्स लगा लेने हैं ताकि जो इसका जो मसाला है वो इसमें अंदर तक अब्जॉर्ब हो सके। अब इसको हाथ के साथ आपने अच्छी तरह डीपली मसाला इस तरह से पुट करना है कि जो कट्स लगाए हैं उसके अंदर तक मसाला जो है वो अब्जॉर्ब हो जाए। जितना अच्छा हम इसको मिक्सअप करेंगे, मसाला जो है वो लगाएंगे, इसको मैरिनेट करेंगे, उतना ही अच्छा टेस्ट आएगा और जो है वो चिकन में मसाला का जो टेस्ट है वो अंदर तक एब्जॉर्ब होगा। मसाला अब लग चुका है, ये देखें आप अच्छी तरह से, बिल्कुल अच्छी तरह से मसाला लग चुका है। अब इसको कवर करके, अच्छी तरह से कवर करके हमने एक या एक दो घंटे के लिए इसको फ्रीज़र में रख देना है। उतनी देर के लिए हम बाकी चीज़ों को रेडी कर लेते हैं। ये जी मैंने एक ट्रे ले लिया, इसको आयल लगा के इसको ग्रीस कर लेना है। और कुछ वेजिटेबल्स रिक्वायर्ड हैं, यानी टमाटोज़ और कैप्सिकम तीन कलर्स में मैंने ले लेनी है और उसको मैंने काटना है और कुछ पोटैटोज़ चाहिए।
ये जी आयल है और इसको पूरे ट्रे के अंदर जो है उसको मैंने स्प्रेड कर देना है। इसको ब्रश की मदद से इसको पूरे को ग्रीस कर देना सो अब कुछ वेजिटेबल्स जो हैं वो कटी हुई हैं, वो इसके अंदर हमने स्प्रेड कर देनी है। सो let's see कौन कौन सी चीज़ें हमने ली हैं। ये देखें जी, इसमें टमाटर तीन कलर्स में कैप्सिकम है, एक येलो कलर में, ग्रीन और रेड कलर में, इस सबको काट लिया है और इसको जो है ट्रे में स्प्रेड कर देना है। उसके बाद हमने जो है वो प्याज और आलू यानी पोटैटोज़ को भी कतलों की फॉर्म में काट लेना है। थोड़ा सा इनको जो आलू ये देखें थोड़े से हमने इसको मोटा रखा है यानी बारीक नहीं रखा। तो ये भी होता है कि जितने थोड़े से अगर मोटे आलू जो है वो कटे हुए हों तो वो जल्दी जो है वो पक जाते हैं एज़ कंपेयर टू ज़्यादा जो बारीक जो है वो आलू जो कटे होते हैं। अब जी इस पर ब्लैक पेपर वो स्प्रिंकल कर देना है और हस्ब ज़ायका साल्ट आपने इसके ऊपर डाल देना है और उसको अच्छी तरह से मिक्सअप कर लेना है हाथ से ताकि सब के ऊपर जो है वो इक्वली जो नमक लग जाए, क्योंकि बिल्कुल भी इसको हमने टेस्टलेस यानी फीका नहीं रखना। थोड़ा सा साल्टी टच होगा तो ये जो है वो अच्छा टेस्ट लगेगा। अब ये जी जो चिकन हमने मैरिनेट करके रखा था वन एंड हाफ़ आवर या टू आवर्स के बाद उसको फ्रीज़र से निकालना है और इस तरह अच्छी सी अरेंजमेंट के साथ इसके ऊपर हमने रख देना है। और ये देखिए जो मैरिनेट किया हुआ था चिकन, तो अब हमने वन बाय वन करके पीसेस सारे इसके ऊपर एडजस्ट कर लेने जो वेजिटेबल्स वगैरह हमने काटी हुई थी। अब हमने इसको थर्टी मिनट्स के लिए ओवन में रख देना है। ओवन के बगैर आप चूल्हे पे भी इसको पका सकते हैं, हल्की आंच पे स्टीम के थ्रू आप इसको रेडी कर सकते हैं grill chiken को। थर्टी मिनट्स के बाद हमने चेक करना है। ये देखें जी आ, कितना अच्छा ये वन साइड तो जो अच्छी तरह रेडी हो चुकी है, पक चुकी है। तो अब जो है हम इसकी साइड को चेंज करेंगे ताकि दूसरी साइड से भी अच्छी तरह से ये पक जाए। तो उसके बाद फिर देखेंगे फाइनल अभी भी बहुत टेस्टी लग रहा है। I am still waiting, जल्दी जल्दी से रेडी हो और हम इसको टेस्ट को एंजॉय करें। ले जी फाइनल लुक देखें, जो हमने वेजिटेबल्स, कैप्सिकम, पोटैटोज़ वगैरह सारा कुछ डाला था वो भी अच्छी तरह से पक चुका है, उनका तो बिल्कुल मसाला बन गया है। सो ये बहुत ही स्पाइसी बना है। ये फाइनल लुक जो है ये देखें, इसके पोटैटोज़ इसको बिल्कुल पक चुके हैं और चिकन भी अच्छी तरह से स्टीम हो चुका है, ग्रिल हो चुका है। अब हमने बस इसको खाना है। सो it's so tasty. आप लोग भी इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हुई तो हर बार की तरह एक ही बात, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपना प्यार दें, शेयर करें। Thank you so much. See you next video. तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।